रादी रादे जैमाता की भक्तों आप सभी का स्वागत करती हूँ spiritual ग्यान साधना में और आप सभी से अनुरोद करती हूँ कि spiritual ग्यान साधना को सब्सक्राइब कर लेजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजे ताकि आपको नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे ऐसे तो प्रदोशप्रत बहुत अधिक महतपूर्ण होता है किन्तु जब ये स्षावर मास में आता है और शनिवार के दिन आता है तो इसकी महतपता और अधिक बढ़ जाती है चै माता की रादे रादे हर हर महादेब कैसे हैं आप सभी लोग आशा करते हैं सभी लोग बहुत अच्छे होंगे बताने के लिए कॉमें चै माता की रादे रादे अवश्रे ही लिखेगा तो भक्तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे श्रावण मास में आने वाले शुक्ल पक्ष के प्रदोश ब्रत के विशे में जो के श्रावण मास का अंतिम प्रदोश ब्रत कहलाएगा हम जानेंगे आज की वीडियो में की प्रदोश ब्रत कब है उसकी डेट क्या है और प्रदोश पूजा का समय काल क्या रहेगा कितने बजे से कितने बजे तक रहेगा साती पूजा की विधी जानेंगे और ये भी जानेंगे कि ऐसा कौन सा कारे है जो स्रावर्ण मास के इस प्रदोश ब्रत में करने से हमें सभी मनो कामनाओं की पूर्ती होती है, मालक्षमी की कृपा मिलती है, नी संतान तंपतियों को संतान की प्राप्ती होती है, ऐसी बहुत सारी महतपूर्ण बाते आज की वीडियो में हम करने वाले हैं, तो आप सभी लोगों से अनुरोद करते हैं, कि अदि आप लोग पह जानकारी से भरी हुई वीडियो प्रदोश ब्रत बहुत अधिक महतपूर माना जाता है जो कि महीने में दो बार शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष में आता है शनी वार को पढ़ने वाले प्रदोश ब्रत को शनी प्रदोश ब्रत कहा जाता है प्रदोश ब्रत का हमारे पु शिव को समर्पित प्रदोश ब्रत का महत्व शास्त्रों में बताया गया है पौराडिक मानिताओं की अनुसार शनी प्रदोश ब्रत का अत्यदिक महत्व है वर्ष दो हजार चौविस में शाबन मास का अंतिम प्रदोश ब्रत शनी प्रदोश ब्रत ही रहेगा मानिता है कि श संतान दमपतियों को संतान की प्राप्ति होती है साती शनी देव जी की कृपा से सभी रुके हुए काम भी बनने लगते हैं शनी की साड़े साती या शनी की ढहिया से परेशान लोगों को विशेश रूप से शनी प्रदोश ब्रत करने की सलाद दी जाती है कहा जाता है कि जो भक्त इस ब्रत को पूरी श्रद्धा से करते हैं उन्हें सभी दुखों से मुक्ती मिलती है और उनके घर में सुक सम्रिद्धी और धन का आगमन होता है इस वर्ष सावन में शनी प्रदोश ब्रत दिव आशिरबाद और अपनी इच्छाओं की पूर्ती चाने वाले भक्तों क की महिमा हमारे शास्त्रों में वर्णित है तो चलिए यह तो रहा कि शनी प्रदोश ब्रत का क्या महत्व है अब हम जान लेते हैं कि प्रदोश ब्रत सावन के महीने में जो अंतिम प्रदोश ब्रत है वो कौन सी डेट को है सावन का अंतिम प्रदोश ब्रत शावन शुक्लि आपको मिलने वाला है सावन का अंतिम प्रदोश प्रत शावर्ण मास के शुक्ल पक्ष की त्रेवदर शीतिति को रखा जाएगा शनी बार का दिन होने के कारण यह शनी प्रत कहलाएगा शनी प्रदोश प्रत का इंतजार पूरे वर्ष लोगों को रहता है जो भी लोग भग इस बार का आने वाला ब्रत वर्ष का दूसरा शनी प्रदोश प्रत है सावन के अंतिम प्रदोश प्रत को हमें पूर्ण भक्ती के साथ भाव के साथ मनाना चाहिए वैदिक पंचान के अनुसार सावन महा के शुक्ल पक्ष की त्रेवदर शीतिति 17 अगस्त को सुबा आठ बचकर पांच मिनट से प्रारंब होगी इस तिति के माननेता 18 अगस्त को सुबा पांच बचकर 51 मिनट तक रहेगी ऐसे में प्रदोश काल के पूजा मूरत को देखते हुए सावन का अंतिम प्रदोश प्रत यानि शनी प्रदोश प्रत 17 अगस्त दिन शनी बार को रखा जा सावन का अंतिम प्रदोश प्रत यानि शनी प्रदोश प्रत के दिन शुव योग बनने वाले हैं ब्रत के दिन प्रीति योग प्राताकाल से लेकर सुबा 10 बचकर 48 मिनट तक है उसके बाद से आयुश्मान योग प्रारंब हो जाएगा जो कि अगले दिन 18 अगस्त को सुब शनी प्रदोश पूजा करेंगे भ्गवान शिव की पूजा का समय नूट कर लें तो बहुत शिव की पूजा का समय शनी प्रदोश पंगरत के दिन यानि 17 अगस्त 2014 दिन शनी वार को शाम के समय 6 बचकर 58 मिनट से रात 9 बचकर 9 मिनट के बीच कभी भी आप प्रदोश काल में भगवान भोले नात की माता गौरी के सहित उपासना कर सकते हैं अब हम आपको यहां पर यह भी बता दें वैसे तो पूरा ही सावन का जो महीना है भगवान भोले नात को समर्पित ह और किसी भी दिन रुद्राविशेक कराते हैं सावन के महीने में किन्तु यह जो शनी प्रदोश ब्रत है इस दिन अगर आप करवा सकते हैं आपकी बहुत इच्चा है रुद्राविशेक की तो यह दिन आपके लिए सर्वोत्तम हैं सावन के महीने में शनी प्रदोश ब्रत मिनट के बाद से कभी भी रुद्राविशे कराया जा सकता है क्योंकि पूरे दिन शिववास रहने वाला है सावन में हर दिन शिववास होता है वैसे शनी प्रदोश के दिन शिववास के लाश पर प्राता काल से लेकर सुबह आठ बच कर पांच मिनट तक है उसके बाद दिली में किसी भी प्रकार का काल सर्प दोश है किसी भी भाव में बैठा हुआ है तो आप इस शनी प्रदोश में काल सर्प की पूजा अवश्य ही कराएं आपको समस्त कष्टों से मुक्ति मिलेगी शनी प्रदोश ब्रत बाले दिन आप काल सर्प की पूजा अवश्य ही कर काल सर्प्रदोश से शिवजी की पूझा राहुकाल में कराते हैं, उस दिन राहुकाल का समयं 9 बचकर 8 मिनट से सुभा, 10 बचकर 47 मिनट सुभा तक रहेगा, इस वीच में आप काल सर्प्रदोश की पूझा करा सकते हैं। पौराणिक कथा के अनुसार शनी प्रदोश का ब्रत रखकर भगवान शिव की भी धिविदान से पूजा करने पर निसंतान दमपत्तियों को संतान की प्राप्ती होती है शनी प्रदोश का ब्रत करने से पुत्र की प्राप्ती का योग बनता है इसके अलाबा जो लोग इस प महीने में बर्ष दो हजार चौविस में यदि आप ब्रत करते हैं तो बहुत अच्छी बात है और यदि नहीं करते हैं आप कोई भी पूजा से संबंदित भगवान शिव की पूजा संबंदित कारे करना चाहते हैं जैसे रुद्रा विशेक है या फिर आप कालसर्व योग की पूजा कराना चाहते हैं तो आप शनी प्रदोश के ब्रत के दिन अवश्य ही कराएं इससे आपको समस्ति कष्टों से मुक्ति मिलेगी और आपकी मनों कामनाय फोन होंगी विदी विदान से भगवान भोलेनात माता गौरी की पूजा करें ब्रत का संकल्प लें भगवान क मिस्ठान का भोग लगाएं फलो का भोग लगाएं एक सो आठ बेल पत्र चड़ाएं और पूजा की विदी हम आपको हमेशा बताते ही रहते हैं उसी प्रकार से आप पूजा करें भगवार शिव के मंत्रों का जाप करें जैसे कि ओम नम्हशिवाय सबसे सरल्य पंचाक्ष नम्हशिय मंत्र है आप करें इसके अतरिक्त ओम थ्यम्वकम यंजा मेहे सुगंधिम पुश्टी वर्द्नम उर्भअरुक मेवबंदयनार ब्रयत्य और मुक्षी मामृतात आप इस मंत्र का महा मृत्युन जय मंत्र का जाब कर सकते हैं मृत्युन जय मंत्र का जाब कर सकते हैं साती श्री शिवाय नमस्तु भ्यम इसी प्रकार से भगवान भूले नात के बहुत सारी मंत्र हैं आप किसी भी मंत्र का मानसिक जाब भी कर सकते हैं मानसिक जाब जैसे आप काम कर रहे हैं ऑफिस का काम कर रहे हैं घर का काम कर रहे हैं तो उठते बैठते चलते फिरते हर समय आप ओम नमस्षिवाय ओम नमस्षिवाय और फिर शीशिवाय नमस्थभ्यम शीशिवाय नमस्थभ्यम शीशिवाय नमस्थभ्यम इस प्रकार से बो और उसके बाद आप उन मंत्रों से भगवान का सुन्दर सा हवन भी कर सकते हैं। ऐसा करने से भगवान भोलेनात पहुत अधिक प्रसन्य होते हैं। अभी तो बोले बाबा प्रत्वी पर ही रहने बाले हैं। अपने सभी भगतों को देखते हैं। उनकी फुजा को सुएकार्य करते हैं, भगवान भाव के भूंके हैं, उनको दिखावा नहीं चाहिए होता है, उन्हें प्रेम चाहिए, भग्ती चाहिए, तो जिस प्रिकार से आप करना चाहें, संपुल प्रेम और भक्ती के साथ भगवान शिब को मनाए, मातागौरी के सब्सक्राइब करें और अपना प्यार और आशिरवाद ऐसे ही इस प्रिचुल ग्यान साधना पर पनाए रखें आपके प्यार और आशिरवाद के विना हम कुछ भी नहीं है तो मिलते हैं आपसे नई कहानी नई जानकारी के साथ नए वीडियो में तब तक सभी लोग खुब खुश रहें स्वस्त रहें प्रिसन रहें अपना और अपने अपनों का ख्याल रखें और हाँ जै मता की रादे रादे लिखना बिल्कुल भी मत भूलेगा जै मता की रादे मेरा दे हर हर महादेव